हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जुकाम की सबसे बढ़िया दवाई microkold DS syrup के बारे में। इसके यूज़ क्या हैं, इसके Side Effect क्या हैं, इसके Benefits क्या हैं, इसका प्राइस क्या है, इसके डोज क्या क्या है, कैसे देने हैं बच्चे को, ये सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। कृपा करके वीडियो अंत तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। microkold syrup के प्राइस के बारे में बात करें तो ये आपको फिफ्टी वन रुपीज़ में आपको हर फार्मेसी पर आपको अवेलेबल होगा। इसके लैब के बारे में बात करें कि इसको कौन सी कि इसको कौन सी लैब बनाती है, तो इसको माइक्रो लैब्स लिमिटेड फार्मेसी बनाती है, जो कि दवाइयाँ बनाने में बहुत ही सक्षम मानी जाती है। अब इसके डोज के बारे में बात करें तो इसे दिन में आप दो बार या तीन बार बच्चे के एज के अकॉर्डिंग फाइव एम एल देना हो या टू एम एल देना हो, टू पॉइंट फाइव एम एल देना हो, ये बच्चे के एज के और कंडीशन के अकॉर्डिंग ही बच्चे को दिया जाता है। और ये यह सिरप इसके डोज जो है डॉक्टर से समझ ले ताकि इसको किस प्रकार देना है। अब इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें कि इसको किस कारणों में इस्तेमाल किया जाता है, तो यदि आपके बच्चे को सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, बच्चे आपके बच्चे के बंद नाक है, गले में खराश हो रही है, तब इन कारणों में आपको अपने बच्चे को microkold DS देना चाहिए। सर्दी के कारण आपके बच्चे को छींकें आ रही है, जुकाम बार-बार हो रहा है, तभी आप इस microkold DS को आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। अब हम इसके Side Effect के बारे में बात करें, इसके Side Effect किस प्रकार के हैं, तो इसके Side Effect जो होते हैं, बच्चे के शरीर में रैशेस हो जाता है, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, बच्चे के पेट में दर्द हो रहा हो, या बच्चे को डायरिया हो गया हो, या फिर बच्चे को ज़्यादा नींद आ रही हो, तब आप इस microkold DS को नहीं देना है। और ये सब Side Effect हो रहे हैं तो आप तुरंत ही अपने डॉक्टर से इसके बारे में सलाह लें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।